Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे mobile से Microsoft Excel में कैसे एक सीट बनाएं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं एक Excel शीट बनाने वाला हूँ mobile से, जिसमें स्टूडेंट्स के सब्जेक्ट वाइज मार्क्स होंगे। तो फ्रेंड्स, जानने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए जानते हैं mobile में Excel शीट कैसे बनाएं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें अपने mobile में Microsoft Excel को डाउनलोड करना होगा। ये ऐप प्ले स्टोर पर ईजिली अवेलेबल है, वो भी फ्री में। तो फ्रेंड्स, जब आप इसे डाउनलोड कर लेंगे तो इसे ओपन कर लेंगे। अब ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा दोस्तों। तो इसके बाद जो यहाँ पर प्लस वाला सिंबल है नई वर्कशीट बनाने के लिए, इस पर टैप करेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर जो ऑप्शन है इस पर यदि आप टैप करते हैं तो आप अपने जो सीट बनाएंगे उसको सेव करने की लोकेशन दे सकते हैं। जैसे मेरी अभी ये दिस डिवाइस मैं और डॉक्यूमेंट नाम के फोल्डर में ये सीट जो है सेव होगी। अब नई वर्कशीट बनाने के लिए दोस्तों इस पर टैप करना है। तो अब यहाँ पर इतना करने के बाद दोस्तों मेरे mobile पर एक वर्कशीट खुल चुकी है। तो आप चाहें तो यहाँ पर इसको अभी लैंडस्केप मोड पे भी कर सकते हैं। लैंडस्केप मोड करने के लिए दोस्तों आपको ऑटो रोटेशन ऑन करना होगा। तो अब इसको mobile को तिरछा कर लेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी Excel शीट जो है लैंडस्केप मोड पे आ गई है। तो अब हमें करना क्या है दोस्तों, अब यहाँ पर हमें इस वाले ए वाले कॉलम पे टैप करना है। अब एडिट वाला बटन है, इस पे टैप करना है। एडिट वाले बटन पे टैप करने के बाद हमें इस पे लिखने का ऑप्शन मिल जाता है। तो अब यहाँ पर हमें स्टूडेंट डिटेल लिख लेंगे। ये इस सीट की हेडिंग है। फिर इसके बाद यहाँ पर सीरियल नंबर, फिर इसके बाद यहाँ पर नेम, अब यहाँ पर इसके बाद सब्जेक्ट, यहाँ पर सब्जेक्ट वाले कॉलम के जस्ट नीचे सब्जेक्ट के नाम लिख लेंगे, जैसे हिंदी, इंग्लिश, साइंस, मैथ और एस एस टी। अब इतना करने के बाद दोस्तों अब सब्जेक्ट वाले कॉलम पे टैप करेंगे और इसको मर्ज कर लेंगे यहाँ तक जहाँ तक सब्जेक्ट हैं। हमारे डेस्कटॉप या लैपटॉप में ऊपर जो टूल बार रहता है जिसमें हमें मर्ज या फिर इंसर्ट, होम वगैरह का ऑप्शन मिलता है, वो ऑप्शन हमें यहाँ पर सर्च करना पड़ता है। बाकी पूरा काम एक ही जैसे होता है, जैसे mobile में और कंप्यूटर में सेम तरीके से Excel शीट बनती है, बट हमें जो ऑप्शन होते हैं उसमें ऊपर मिल जाते हैं कंप्यूटर या डेस्कटॉप में, और बट mobile में हमें ये नीचे की तरफ जो एरो का निशान है इस पर हमें टैप करने के बाद वो ऑप्शन यहाँ से ढूंढने पड़ते हैं। अब हमें इसको मर्ज करने के लिए यहाँ पर से इसको नीचे टैप करना पड़ेगा। तो ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर होम वाले ऑप्शन में मर्ज और सेंटर का ऑप्शन यहाँ पर मिल चुका है मुझे। तो इस पर टैप कर लेंगे। तो अब ये देख सकते हैं सब्जेक्ट वाला जो सी से लेके जी तक जो रो है ये मर्ज हो चुकी है। अब इसी तरीके से सीरियल नंबर, अब इसी तरीके से नेम को भी टैप करेंगे और इसमें मर्ज कर लेंगे इसको, और इसी तरीके से सीरियल नंबर को भी मर्ज कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें स्टूडेंट्स का नाम लिखना है, तो मैं एज ए सैम्पल यहाँ पर स्टूडेंट का नाम लिख रहा हूँ।
तो यहाँ पर मैंने अब जो है अपने स्टूडेंट्स का नाम लिख लिया है। अब यहाँ पर हमें मार्क्स देने हैं किसके कितने आए थे, तो सैंपल बेसिस पे यहाँ पर मैं मार्क्स दे देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपनी सीट डिटेल भर दी है। अब यहाँ पर सीरियल नंबर वाला कॉलम खाली है, तो यहाँ पर स्टूडेंट वन। तो यहाँ पर मैं अपनी पूरी सीट में डिटेल भर चुका हूँ। तो अब ये स्टूडेंट डिटेल इसको भी मर्ज कर लेते हैं यहाँ तक, जो हेडिंग थी इस सीट की। अब इनको यहाँ पर जो है सबको सेंटर में ले लेते हैं, पूरा सेलेक्ट कर लेते हैं इनको। तो अब ये सीट जो है पूरी सेंटर में आ चुकी है, जो भी इसमें वर्ड लिखे हुए हैं पूरा सेंटर में है। अब इसमें हम बॉर्डर दे देंगे, पूरा इसको सीट सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर बॉर्डर वाला ऑप्शन पे टैप करेंगे तो अब यहाँ पर हमें बॉर्डर मिल जाते हैं। ऑल बॉर्डर वाला ऑप्शन जो ये है, जो सारे ब्लॉक्स में बॉर्डर दिखा रहा है, इस पर टैप करना है। तो अब आप देख सकते हैं मेरी पूरी सीट में बॉर्डर आ चुके हैं। तो स्टूडेंट की यहाँ पर स्पेलिंग गलत है, इसको सही कर लेंगे। तो अब जो है यहाँ पर बॉर्डर लगाने के बाद इस पर मैं बोल्ड भी कर सकते हैं हम इसको थोड़ा सा सुंदर बनाने के लिए। तो बोल्ड करने का ऑप्शन भी हमें होम पे ही मिलता है, तो इसको बोल्ड कर लेंगे और सीरियल नंबर और नेम को भी बोल्ड कर लेंगे, यहाँ सब्जेक्ट को भी बोल्ड कर लेंगे। अब इसको थोड़ा सा और अच्छा सुंदर बनाने के लिए इसके बॉर्डर जो हैं डार्क वाले ऑप्शन यूज़ करेंगे।
तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरी सीट बनके तैयार हो चुकी है। तो इसी तरीके से आप भी mobile का यूज करते हुए Microsoft Excel को काफ़ी इजीली हैंडल कर सकते हैं और बना सकते हैं इसमें वर्कशीट। और अब चाहें तो यहाँ से आप इसे शेयर भी कर सकते हैं डायरेक्टली इस वाले बटन पर टैप करके जो थ्री डॉट्स हैं सेव भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ वीडियो में बताए गए स्टेप्स आपको समझ आए होंगे और ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। तो दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you.